हेलो बच्चों यह 19 का question है 2019 का इसमें आपसे बोला गया figure source a dc voltage regulator circuit with general diode of breakdown voltage 6 volt मतलब इसके पास 6 volt है breakdown voltage if the unregulated input मतलब यहां पे कोई input supply देगा where is between 10 volt to 16 volt then what is the maximum general current अब यहां पे maximum general current के लिए आप बच्चों maximum voltage होना जरूरी है क्योंकि voltage जितना ज्यादा हम देंगे आप इंपूट में उतना ज्यादा करेंट हम main current आएगा जितना ज्यादा main current होगा उतना ज्यादा current इधर भी divide होके आने का chances रहेगा इसलिए हम लोग 10 volt पर काम नहीं करेंगे हम लोग काम करेंगे तो यहाँ पर हम लोग को यह आई इस आयल और आई जेट यह तीनों देखना पड़ता है बच्चों और जिना डायोट का बोला गया कि इसका जो cd is equal to il into rl बट cd कितना वालू में 6 volt il हम लोग को चाहिए क्योंकि बीना il के हम आगे समझ नहीं पाएंगे बच्चों और यह kilo में है तो आप जब यहाँ से il solve के निकालेंगे 6 by 4 करके और यह 10 to the power minus 3 हो जागे ज़रा करके तो यह आपको मिलेगा 1.5 milli ampere अब आपको il मालूम हो गया बट एक चीज़ दो क्लियर है कि अगर हमने यहाँ पर 16 वोल्ट दिया है और यहाँ पर 6 वोल्ट इसके पास पहले से मतलब है मतलब यह आपने पास 6 वोल्ट ही रखेगा always तो out of 16 इसने 6 consume किया ठीक है क्योंकि इस पूरे combination के cross voltage के सब्सक्राइब तो जो भी यहाँ वोल्ट देंगे हम लोग उसका कुछ पाट यह consume करेगा कुछ यह consume करेगा बट इसका कंजम्शन तो फिक्स है कि कितना होगा 6 वोल्ट ही होगा क्योंकि जीनर का breakdown दिया होगा 6 वोल्ट इसका मतलब आउट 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 आप 16 अगर यह 6 consume करेगा तो यह कितना consume करेगा बच्चों 10 वोल्ट इसका मतलब यह मान लेजिए आप कि यहां से यहां तक जो वोल्ट इसका कर रहा हो 10 वोल्ट कर रहा है ठीक है तो लिखेंग हम लोग वोल्टेज अक्रॉस वोल्टेज अक्रॉस टू किलो ओम दाउट इस वी वोल्ट इसका रहा हो गया तो अब अगर वी वोल्ट वालूम हो गया तो हम लोग आईस भी निकाल सकते है है तो 10 वोल्ट इस एक्वल टू आईस तो हम लोग चाहिए रस कितना है तू किलो है तो यहां से आईस इस इस इक्वल टू टू टैन अपॉन तो किलो ओम तो अच्छों यह मिल जाएका 5 मिली एमप्यर तो अब जस्ट आप सोचें कि अगर यहां से यह 5 मिली एमप्यर करेंट एंटर किया और इसने बोला कि इसके एक्रॉस जो करेंट जाएगा वह मैक्सिम कितना जाएगा 1.5 तो अगर यहां पर फाइव मिली एमप्यर आ रहा है उसका पार्ट कुछ पार्ट इसमें चलागा तो रिवेनिंग पार्ट कहां जाएगा इसमें जा और आई जेट कितना है यह निकालना है आई यल तो 1.5 है तो बच्चों यहां से आई जेट निकालेंगे हम लोग तो 3.5 मिली एमप्यर आएगा 3.5 मिली एमप्यर आएगा इसका उप्शन नमबर डी करेक्ट हो जाएगा